DPS senior secondary school Tabiji लेकर आए हैं online classes from pre nursery to class twelfth fifty percent discount on girls fees online admission open visit DPS Ajmer dot in.
राजस्थान में भीषण गर्मी का दौर लगातार जारी है। आसमान से बरसती आग और लू के थपेड़ों ने मरुधरा को झुलसा कर रख दिया है। कोरोना के चलते पहले से अस्त व्यस्त जनजीवन में भीषण गर्मी का दौर लोगों को परेशान कर रहा है। आलम यह है कि घरों में भी लोगों को गर्मी से राहत नहीं मिल पा रही है। पिछले तीन दिन से प्रदेश में लू का अलर्ट है और पारा लगातार पूरे राजस्थान में बढ़ रहा है, जिसने जनजीवन बेहाल कर दिया है। सूबे में पारा पाँच शहरों में 45 डिग्री और 20 शहरों में तकरीबन 41 डिग्री से अधिक रह चुका है। राजस्थान मौसम विभाग के अनुसार चूरू में बीते शनिवार को 46.6 डिग्री सेल्सियस तापमान दर्ज किया गया है। ठीक इसी तरीके से कोटा में 45.9 डिग्री, Ajmer में 42.4 डिग्री, जयपुर में 43.6 डिग्री तापमान रहा। इसके अलावा उदयपुर में 41.1 डिग्री, बाड़मेर में 44.2 डिग्री, जैसलमेर में 44.7 डिग्री और जोधपुर में 43.6 डिग्री और श्रीगंगानगर में 44.1 डिग्री तापमान दर्ज किया गया है। हालांकि मौसम विभाग ने 27 मई तक 10 जिलों में भीषण उष्ण लहर चलने की चेतावनी भी जारी की है, जबकि 13 जिलों में सामान्य लू का अलर्ट जारी किया गया है। मौसम विभाग के मुताबिक जैसलमेर, बाड़मेर, बीकानेर, चूरू, श्रीगंगानगर, हनुमानगढ़, कोटा, बूंदी, झुंझुनू, सवाईमाधोपुर जिलों में भीषण उष्ण लहर चलेगी। वहीं नागौर, जोधपुर, जालोर, अलवर, पाली, बारां, भरतपुर, धौलपुर, दौसा, जयपुर, झालावाड़, करौली, सीकर जिलों में सामान्य लू की चेतावनी जारी की गई है। मौसम विभाग के मुताबिक राजस्थान सहित दिल्ली एनसीआर और देश के तमाम हिस्सों को अभी उमस भरी गर्मी से राहत मिलने की कोई उम्मीद नहीं है। विभाग ने जहां दिल्ली के लिए येलो अलर्ट जारी किया है, वहीं राजस्थान के लिए ऑरेंज अलर्ट जारी कर दिया गया है। राजस्थान में वैसे भी इस बार गर्मी देर से आई है, लेकिन मौसम विभाग का कहना है कि अगले आठ दिनों में गर्मी का प्रकोप और तेज होगा। गौरतलब है कि राजस्थान में अप्रैल में ही भीषण गर्मी पड़ने लगती है, मगर इस बार मई में भी गर्मी देरी से शुरू हुई है और अब नतीजा यह है कि बाजार में चहलकदमी ना के बराबर है और जब तक ठंडक होती है तब तक बाजार बंद हो चुके होते हैं।